Varun Dhawan और उनकी वाइफ Natasha Dalal को काफ़ी ज़्यादा प्यार मिल रहा है सोशल मीडिया पे। क्या है इसका कारण, आइए बताऊं मैं आपको। हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं Boogle Bollywood. दोस्तों Varun Dhawan की बात करें तो इस समय वो Arunachal Pradesh में है अपनी फिल्म भेड़िया के लिए और शादी के बाद ही उनकी फ़्लाइट थी और इसीलिए उनको सेट पे पहुंचना था और उनके साथ पहुंची वहां पे कृति सैनन। दोनों इस फिल्म की शूटिंग में बिजी हो गए और फिर Varun Dhawan ने अपने फैंस को अपडेट करना शुरू कर दिया और अपने सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा तस्वीरों को शेयर करते रहे वो और अपने एक्सपीरियंस के बारे में भी बताते रहे। और इस फिल्म की अगर हम बात करें तो अगले साल यानी अप्रैल के महीने इस फिल्म को रिलीज़ किया जाएगा और इस फिल्म के मेकर हैं दिनेश विजन, जिन्होंने स्त्री और रूही जैसी बेहतरीन मूवीज़ बनाई हैं। क्योंकि Varun Dhawan और Natasha Dalal ने 1 लाख रुपया donate किया है Arunachal Pradesh में जो ट्रेजेडी हुई थी। जी हाँ, Varun Dhawan और Natasha Dalal की इन तस्वीरों को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और जो Varun Dhawan के फैंस थे वो तो Varun Dhawan को अप्रिशिएट कर रहे हैं, लेकिन आम ऑडियंस भी Varun Dhawan को अब काफ़ी ज़्यादा पसंद करने लगी है। अगर हम Varun Dhawan की बात करें तो Arunachal Pradesh में उनको काफ़ी अच्छा लगा। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पे आके भी बताया था कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा उनका Arunachal Pradesh में और जैसे ही वो अपनी फिल्म के सेट पे पहुंचे कुछ ही हफ्ते बाद Natasha Dalal भी वहां पे पहुंच गई और Varun Dhawan अपने शूट खत्म होने के बाद अक्सर अपनी वाइफ नताशा के साथ Arunachal Pradesh में स्पॉट भी किए गए हैं। अगर हम वरुण की बात करें तो उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया पे आके भी कुछ तस्वीरें अपनी वाइफ के साथ की थी शेयर, जिसमें उन्होंने कैप्शन लिखी थी not on a honeymoon. तो दोस्तों अब Varun Dhawan को तो काफ़ी लोग पसंद कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने 1 लाख रुपया donate कर दिया है Arunachal Pradesh में हुई ट्रेजेडी के कारण। आपकी क्या राय है Varun Dhawan पे? आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा और बॉलीवुड के साथ यूं ही जुड़े रहने के लिए देखते रहिएगा हमारा चैनल जिसका नाम है Boogle Bollywood.